हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 09 का दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। MHI 09 के बारे में हम बात करें तो इस बुक के अंदर में हमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में पढ़ना होता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके लिए कौन-कौन से मूवमेंट चलाए गए, कौन-कौन से आंदोलन हुए, उनका स्वरूप किस प्रकार का था, किस तरह से उन्होंने विस्तृत आकार लिया, किस तरह से उन्होंने अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर मजबूर किया, उसके बारे में यहाँ पे हम पढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है और कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसके अंदर में बनते हैं। चलिए लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को थोड़ा सा हम समझते हैं किस तरह के क्वेश्चन लास्ट ईयर आया हुआ था। सबसे पहले अगर हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें तीन घंटे का टाइम मिलता है, सौ नंबर का पेपर होता है और आपको फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। टोटल दस क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ रहता है कि आप जब कभी भी किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिखोगे तो आपको पाँच सौ वर्ड लिमिट के अंदर में ही आंसर को कंप्लीट करना है। वर्ड लिमिट को हमेशा फॉलो करना है। अगर आप वर्ड लिमिट को फॉलो करके आंसर लिखोगे तभी आपको प्रॉपर नंबर मिलेगा, अदरवाइज आपके नंबर कटने वाले हैं। लास्ट ईयर किस तरह के क्वेश्चन आए हुए थे उसके बारे में बात करें तो हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन था जहां पे हम बात करते हैं राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उदय के बारे में, गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत को। गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत क्या होता है? जो आधुनिकतावादी सिद्धांत को सपोर्ट नहीं करता है, उसको नहीं मानता, उसको हम गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत कहते हैं। जो आधुनिकतावादी सिद्धांत नहीं है उसको हम गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत कहते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन दो तरीके से बनकर आता है। कई बार क्वेश्चन आधुनिकतावादी को पूछा जाता है कि आधुनिकतावादी सिद्धांत को बताइए, जबकि इस बार गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत को पूछा गया है। तो आपको दोनों चीजों को समझना है। आधुनिकतावादी सिद्धांत में कहा गया कि जो राष्ट्रवाद का, राष्ट्र और राष्ट्रवाद का उदय होने का जो स्वरूप देखोगे तो उसके अंदर में कम अंतराल दिखता है, ज्यादा समय पीरियड नहीं है कि बहुत लंबा टाइम लगा, दो सौ चार सौ साल, ऐसा नहीं माना जाता आधुनिकतावादी सिद्धांत में। जबकि गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत में माना गया कि राष्ट्र और राष्ट्रवाद का उदय के पीछे में एक लंबा समय अंतराल रहता है। उसको तीन तरीके से गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत में बताया जाता है कि किस प्रकार से राष्ट्र और राष्ट्रवाद का उदय हुआ। तो विकासवादी सिद्धांत, प्रकृतिवादी सिद्धांत और निरंतरतावादी सिद्धांत के तौर पर राष्ट्र और राष्ट्रवाद को डिफाइन किया जाता है। जिसके अंदर में हम विकासवादी सिद्धांत में बात करते हैं कि धीरे धीरे कुछ जो विद्वान थे उनका मानना था कि धीरे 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 उसका स्वरूप विकसित होता गया और एक दीर्घकालीन समय पीरियड में, एक लंबे टाइम पीरियड में, एक लॉन्ग टाइम पीरियड के बाद राष्ट्र और राष्ट्रवाद जैसी धारणाओं का उदय होता है। वहीं पर आप बात करते हैं प्रकृतिवादी सिद्धांत के ऊपर में, जिसमें कहा जाता है कि एक समय प्रकृति के अनुसार जो प्रकृति चल रही थी, जिस हिसाब से प्रकृति का सिद्धांत था, प्रकृति के सिद्धांत के अनुसार प्रकृति को देखकर जैसे जैसे स्वाभाविक रूप से मन, जो मानव का मस्तिष्क है उसको स्वीकार करता चला गया। जो भी चीज़ें हो रही थी ना, जो भी इंसिडेंट घटते जा रहे थे, उसको मानव का मस्तिष्क स्वीकार करता चला गया, एक्सेप्ट करता चला गया। उसके बेसिस पे ही जो राष्ट्र और राष्ट्रवाद का सिद्धांत विकसित होता है, ये माना जाता है। यहाँ पे तीसरा आइडियोलॉजी गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के अंदर में आता है निरंतरतावादी सिद्धांत का। निरंतरतावादी मतलब सिद्धांत क्या कि धीरे धीरे चलते जा रहे हैं, एक रुक नहीं रहा, निर्मित होता जा रहा है धीरे धीरे। राष्ट्रवाद और जो चीजें भावना है वो धीरे धीरे जुड़ता जा रहा है, इसके अंदर में धीरे धीरे विकास होता जा रहा है। इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। तो जब कभी भी ये क्वेश्चन का आंसर लिखोगे गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत का, तो सबसे पहले तो आप ये डिफाइन करो कि राष्ट्र और राष्ट्रवाद होता क्या है। राष्ट्र जहां पे आप रहते हो, जिसकी एक सीमा है, जिसकी एक बाउंड्री है, उसको हम राष्ट्र बोलते हैं, ठीक है। और राष्ट्रवाद मतलब क्या, जब उसके प्रति हमारी जो भावना है कि किस तरीके से हमारा देश का विकास हो, किस प्रकार से हमारा राष्ट्र जो है समृद्ध बने, किस प्रकार से हमारा राष्ट्र तरक्की करे, जो इस तरह की भावना हो, कोई अगर हानि पहुंचाए तो हम उसके लिए खड़े हों, इस तरह की जो भावना है उसको हम राष्ट्रवाद बोलते हैं। आपने कई बार भारत को लेकर बहुत सारे लोग हैं जो भारत को टुकड़े करने की बात करते हैं, तो क्या वो राष्ट्रवाद के सिद्धांत पर खरे उतरते हैं? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर भारत का राष्ट्रवाद देखोगे तो भारत के राष्ट्रवाद के अंदर में अखंड भारत की बात की जाती है कि जो पूरा अखंड भारत है, जो मौर्य साम्राज्य के टाइम पे था, अशोक सम्राट अशोक के टाइम पे था, उस भारत की बात की जाती है, उस भारत की कल्पना की जाती है। जबकि जो टुकड़े टुकड़े गैंग, कई बार आपने वर्ड सुना होगा, जो भारत को तोड़ने की बात करते हैं, कश्मीर को अलग करने की बात करते हैं, पंजाब से खालिस्तान को अलग करने की बात करते हैं, अरुणाचल प्रदेश को चीन में देने की बात करते हैं, तो इन जो एरिए को ऐसे तोड़ने की बात करते हैं ना, वो भारत के राष्ट्रवाद सिद्धांत पर खरे नहीं उतरते और राष्ट्रवाद सिद्धांत को फॉलो नहीं करते हैं। जबकि वहीं पर जो भी अगर राष्ट्रवाद सिद्धांत के विचारक हैं या फिर जो राष्ट्रवाद सिद्धांत को मानने वाले हैं उनकी बात करोगे तो वो अखंड भारत के सिद्धांत को फॉलो करना चाहते हैं, अखंड भारत का जो सिद्धांत है उसको मानते हैं। तो जब कभी इस क्वेश्चन का आंसर लिखोगे तो सबसे पहले तो आप ये डिफाइन करोगे कि राष्ट्र और राष्ट्रवाद है क्या, दोनों को डिफाइन करोगे। गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत को डिफाइन करने से पहले आपको आधुनिकतावादी सिद्धांत क्या होता है वो भी थोड़ा सा बताना पड़ेगा, फिर उसके अंदर में गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत क्या है वो डिफाइन करो। और गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के अंदर में जो तीन पार्ट आते हैं, विकासवादी सिद्धांत, प्रकृतिवादी सिद्धांत और निरंतरतावादी सिद्धांत, तीनों को यहाँ पे डिफाइन करते जाओ, ठीक है। विकासवादी मतलब किस तरह से ग्रो किया, और प्रकृतिवादी मतलब प्रकृति के साथ में किस तरह से समय के साथ में परिवर्तन हुआ, और निरंतरतावादी मतलब धीरे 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 करके किस तरह से परिवर्तित होता चला गया, और दीर्घकालीन विकास के बाद राष्ट्र और राष्ट्रवाद जैसे सिद्धांतों का उदय होना, ये गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के अंदर में माना जाता है, ठीक है। समझ में आता है, ईजी टॉपिक है, ईजिली कर सकते हो, बहुत ईजी टॉपिक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि भारत में आर्थिक राष्ट्रवाद पर भारतीय चिंतकों के विचारकों की विवेचना कीजिए। अब देखो, भारत का आर्थिक राष्ट्रवाद मतलब क्या, मतलब आर्थिक संदर्भ में चिंता व्यतीत करना कि भारत का राष्ट्रवाद किस प्रकार का रहा है, किस तरीके से भारत ने ग्रो किया, इसके बारे में बात करना। अब देखो, यहाँ पर बहुत सारे इतिहासकार आते हैं, ठीक है, चिंतक आते हैं जो अपनी विचारधारा को रखते हैं। चिंतक मतलब क्या, जो चिंताएं व्यक्त कर रहे हैं, भैया ऐसा नहीं ऐसा होगा तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी, तो उनको चिंतक कहें या फिर विचारक कहें या फिर इतिहासकार कहो या विद्वान कहो, ये बात बराबर ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं कुछ नाम लूँ कि कौन कौन से कुछ नाम, क्योंकि आपको नोट करने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे एग्जाम के अंदर में, ठीक है। आपके जो जो चैप्टर है, सेकंड चैप्टर के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद वाला जो चैप्टर है, उसमें बहुत अच्छे तरीके से बहुत सारे नाम दे रखे हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहले आते हैं राजा राम मोहन राय, जो 1830 के दशक में औपनिवेशिक सरकार का जो शोषण, आर्थिक शोषण किया जा रहा था लोगों का, उसके विरुद्ध उजागर, मतलब उसका जो शोषण के को उजागर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, सब लोगों के सामने लाने की कोशिश करते हैं और उसके विरुद्ध खड़े होने की कोशिश करते हैं। भारतीय संपत्ति के विरुद्ध जो शिकायत होती है, किसानों की दुर्दशा होती है, किसानों के साथ में किस तरह से दुर्व्यवहार किया जा रहा है, उसके बारे में राजा राम मोहन राय बोलते हैं। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे भास्कर तारखदर करके एक और इतिहासकार आते हैं, इतिहासकार कह लो या उस समय के चिंतक कह लो।
ठीक है, भास्कर तारखरकर करके आते हैं, जिनके अनुसार ये माना गया संपूर्ण भारत के समान ही महाराष्ट्र में स्वदेशी उद्योग के विनाश का परिणाम और कारीगरों की गरीबी का दुर्गति के सामने आया। ठीक है, यहाँ पे जो भास्कर जी थे उन्होंने ये जो महाराष्ट्र की उस समय स्थिति थी, मजदूरों की क्या स्थिति रही है, ठीक है, औद्योगिक क्रांति जो उद्योग उस समय इंडस्ट्रीज फैल रही थी महाराष्ट्र के अंदर में, उसका क्या परिणाम निकला उसके बारे में ये बोलते हैं और भारतीय आर्थिक राष्ट्रवाद के ऊपर में वो चिंता व्यक्त करते हैं। ठीक है, वहाँ पे भाऊ महाजन करके एक और चिंतक आते हैं जो कहते हैं कि खजाने को युद्ध स्तर पर, मतलब जो खजाना था, भारतीय खजाना था, उसको लूटा जा रहा था। ठीक है, युद्ध के लिए खर्च किया जा रहा था, युद्ध स्तर पर जो बोझ है खजाने का, जो मतलब जो खर्चे का बोझ है वो भारत के ऊपर डाला जा रहा था, क्योंकि जो पूरा टाइम पीरियड है उस टाइम पीरियड पे कई सारे युद्ध लड़े जा रहे थे, कई मोर्चों पे इंग्लैंड को युद्ध का सामना करना पड़ रहा था। उसके कारण से क्या होता, भारत के ऊपर में उसके खर्चे का दबाव बढ़ता जा रहा था, खर्चे का लोड भारत के ऊपर पड़ रहा था। उसके बारे में भाऊ महाजन करके जो इतिहासकार है वो बोलते हैं। कई सारे और भी इतिहासकार आते हैं यहाँ पर। इतिहासकार बार बार बोल रहा हूँ मैं, इतिहासकार मतलब चिंतक है यहाँ पे, अवधारणा जिन्होंने अपनी व्यक्त करी है, चिंताएं व्यक्त करी हैं कि इस तरह से, तो इतिहासकार से आप हिस्टो हिस्टोग्राफर को लेकर नहीं चलेंगे यहाँ पे हम, ठीक है, चिंतक के बारे में हम बात करने जिन्होंने अपनी अवधारणा व्यक्त करी है इसके ऊपर में। दादा भाई नौरोजी, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है, जीवी जोशी करके कई सारे जो चिंतक थे उस समय पे, उन्होंने इनके बारे में बोला कि किस तरीके से धन निकासी किया जा रहा है। धन निकासी का एक बहुत बड़ा टॉपिक था, ठीक है, धन निकासी किस तरह से किया जा रहा है, भारत से धन को कैसे लिया जा रहा है, ठीक है, जो संसाधन का जो पूरा स्वरूप का नाश किया जा रहा था, संसाधनों का किस तरह से दोहन किया जा रहा था, उसके बारे में बात करते हैं। वनों का दोहन किस प्रकार से हुआ, वनों के दोहन के बारे में बात करते हैं। आर्थिक आर्थिक तौर पर कमजोर करने के लिए भारत के ऊपर में कर का बोझ किस तरह से डाला गया, ठीक है, किस तरह से जो पूरा मतलब कर व्यवस्था था, टैक्स व्यवस्था था, उसको किस तरह से इंप्लीमेंट किया गया, इसके बारे में बात करते हैं। नई कर व्यवस्था को कैसे लाया गया भारत के अंदर में, किस तरीके से धन निकासी करने का स्वरूप को विकसित किया गया, रेल व्यवस्था को क्यों चालू किया गया, किस रेल व्यवस्था का क्या परिणाम निकला, धन धन निकासी के अंदर में रेल व्यवस्था का क्या इंपॉर्टेंस रहा, इन सभी चीज़ों के ऊपर में बोलते हैं सारे। और यही आपको यहाँ पर डिफाइन करना है कि भारतीय आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है। ठीक है, समझ में आता है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है, असहयोग आंदोलन पर टिप्पणी लिखिए। असहयोग आंदोलन है क्या? अब सबसे पहले ना जब भी इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलते हैं, सबसे पहले आपको समझना है क्या है कि उस क्वेश्चन के आ, मतलब को समझिए कि मतलब क्या कह रहा है। असहयोग मतलब क्या, आपको कॉपरेट, जैसे मैंने कहा यार तू इसको सहयोग दे दे, ठीक है, मैं कोई काम कर रहा हूँ, मैंने बोला यार मुझे आई नीड योर हेल्प, ठीक है, आप मुझे क्या कर रहे हो, सहयोग कर रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो, कॉर्पोरेट कर रहे हो मुझे, कि कॉर्पोरेशन कर रहे हो कि ले भाई सहयोग दे रहा हूँ, मेरा भी सहयोग है तेरे पास। असहयोग मतलब आपका सहयोग नहीं देना। अंग्रेजों ने जो भी उस समय पे कानून बनाया, जो भी उस समय पे उनके रूल रेगुलेशन थे, हमने उसको मानने से इनकार कर दिया। अंग्रेजों ने बोला कि सभी लोग इसमें सहयोग दें, जैसे अभी देखो हर घर तिरंगा करके एक मुहिम चला था, अभी जब आपका पीछे छब्बीस जनवरी या पंद्रह अगस्त गया था उस समय पे चला था, छब्बीस जनवरी पे सॉरी, हर घर तिरंगा, जिसके अंदर में क्या हुआ कि हर घर के अंदर में एक तिरंगा लगाने की मुहिम चलाई गई हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा में। अब प्रधानमंत्री ने बोला कि हर घर तिरंगा लगाना है, हमने बोल दिया नहीं लगा रहे, तो क्या हुआ, असहयोग, हम उसमें सहयोग नहीं कर रहे। प्रधानमंत्री ने बोला सब थाली बजाओ, हमने मना कर दिया कि हम नहीं बजाएंगे, तो क्या हुआ, असहयोग, मतलब जो भी रूल रेगुलेशन, जो भी चीज़ें बोली गई अंग्रेजों के द्वारा वो नहीं करना असहयोग कहलाया। ठीक है, तो असहयोग का तो समझ में आ जाता है, मतलब असहयोग है क्या। असहयोग आंदोलन की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो टाइम पीरियड रहता है एक अगस्त 1920 को ये पूरा ये असहयोग आंदोलन की शुरुआत होती है। एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन चलना शुरू होता है, जिसके अंदर में जो खिलाफत आंदोलन उस टाइम पीरियड पे चला था अंग्रेजों के विरुद्ध, ठीक है, तो उसका भी इम्पैक्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है असहयोग आंदोलन के अंदर में। जो आर्थिक स्थिति, जो भी कहीं ना कहीं जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं अंग्रेजों के अंदर में, कर देना, टैक्स देना, ठीक है, काम कर पे जाना, उनके रूल रेगुलेशन को मानना, तो उन सभी चीज़ों को मानने से इनकार कर दिया 1920 के अंदर में असहयोग आंदोलन के अंदर में ये माना गया। ठीक है, ये किया गया। असहयोग आंदोलन का क्या था कि जो पूरा स्वरूप था उसके अंदर में अंग्रेजों के विरोध करने के लिए उनकी जो भी रूल रेगुलेशन थे, जो भी कानून व्यवस्था था, उसको मानने से इनकार किया गया। ठीक है, अहिंसा के तरह पर, मतलब बिना लड़ाई झगड़े के उन चीज़ों को मानने से इनकार कर दिया कि हम ये चीज़ नहीं करेंगे, हम ये चीज़ नहीं मानेंगे। ठीक है, इस तरह की व्यवस्था थी। तो ये पूरा असहयोग आंदोलन जो एक अगस्त 1920 को स्टार्ट हुआ, आपको इसके बारे में बताना है। आपने बहुत बार पढ़ा होगा असहयोग आंदोलन के बारे में, खिलाफत आंदोलन के बारे में, तो इन दोनों टॉपिक को पढ़ के जाना क्योंकि काफ़ी हद तक सिमिलर है। खिलाफत जो आंदोलन था उसमें एक तरह से इस्लामिक एंगल देखा जाता है, मुस्लिम जो लोग थे वो उनका सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। ठीक है, उसी के जोर पे असहयोग आंदोलन भी शुरुआत किया गया था। खिलाफत आंदोलन का भी स्वरूप सेम ही रहता है असहयोग आंदोलन जैसा ही, कि जिसमें अंग्रेजों के विरुद्ध कुछ कार्य करने से मना करना कि हम इसको नहीं मानेंगे, इसको नहीं करेंगे, इसके ऊपर में किया जाता है। और असहयोग आंदोलन भी सेम ही रहता है, पर खिलाफत आंदोलन का जो स्वरूप था, स्टार्टिंग स्वरूप, वो थोड़ा सा अलग रहता है, क्योंकि उसके अंदर में जो खलीफाओं की जो पावर थी, खलीफाओं को किस तरह से कमजोर किया गया, खलीफा की पावर किस तरह से छीनी गई, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है खिलाफत आंदोलन के अंदर में, जबकि असहयोग आंदोलन में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि भारत में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के विकास की वर्णन कीजिए। अब क्रांतिकारी राष्ट्रवाद है क्या, इसके बारे में जब हम बात करते हैं क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के अंदर में, तो देखो क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की जब हम बात करते हैं तो कई सारे जो उस समय जो स्थिति थी भारत की उन्नीस सौ सैंतालीस से अगर पहले की मैं कंडीशन के बारे में बात करूँ भारत की, तो उस समय पे अंग्रेजों का पूरा दबदबा था भारत के अंदर में। ठीक है, अंग्रेज कई तरह की रूल रेगुलेशन नीतियां बना रहे थे जिससे भारत का विकास हो और भारत के ऊपर कब्जा करके रख सके। उन्होंने एक नीति बनाई जिसको हम कहते हैं कि फूट डालो शासन करो की नीति। ठीक है, फूट डालो शासन करो की नीति। फूट डालो शासन करो की नीति में क्या हुआ कि हिंदू और मुस्लिम जो थे उनको आपस में लड़वा दिया गया कि ये एक दूसरे के विरोधी हैं। जैसे ही ये हुआ कि ये एक दूसरे के विरोधी हैं तो अंग्रेजों को मौका मिल गया कि दोनों जब तक साथ होंगे नहीं जब तक हम राज कर पाएंगे, और इसी तरीके से उन्होंने कई सालों तक राज हमारे पास हमारे ऊपर किया।
ठीक है, तो जब क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो वो इसके विरोध में उतरते हैं कि फूट डालो शासन करो की नीति नहीं चलेगी, यहाँ पर आपको एकता की जरूरत पड़ेगी, दोनों को एकता कपूर वाली एकता नहीं, मतलब आपस में मिल बांट कर काम करने की जरूरत रहेगी, तो इसकी यहाँ पे वो बात करते हैं। ठीक है, जहाँ पे हिंदू मुस्लिम सारे लोग मिलकर साथ में आकर क्रांतिकारी शुरुआत करते हैं, उसको क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के अंदर में काउंट किया जाता है। ठीक है, भारत को, भारत के विभाजन को रोकना, बंगाल के बंग भंग करना, जो बंग भंग किया गया तो 1906 के अंदर में बंगाल का जो विभाजन हुआ उसके लेकर यहाँ पे बात की गई कि किस तरीके से बांटा गया। बंगाल के विभाजन के बांटने में भी सबसे बड़ा रोल यही था कि हित फूट डालो शासन करो की नीति जो अपनाई गई थी, जिसके थ्रू जो क्रांतिकारी आंदोलन चलाए जा रहे थे उसको कमजोर करना था, क्योंकि क्रांतिकारी आंदोलन की ज़्यादातर जो शुरुआत थी वो बंगाल से ही देखने के लिए मिली थी। बंगाल में ही क्रांतिकारी आंदोलन बहुत ज़्यादा मजबूत हो रहा था, जड़ मजबूत करती जा रही थी, जिसके बाद यहाँ पे फूट डालो शासन करो की नीति लाया गया। भारत को दो टुकड़े किए गए थे उस समय पे, ठीक है, जिसके अंदर में बंग भंग जिसको हम बोलते हैं बंगाल का विभाजन बंग भंग, ठीक है, ये समझ में आता है। इसके साथ साथ में यहाँ पे देखोगे तो कई जगह पे जैसे ये जो पूरा हुआ, जो फूट डालो शासन करो की नीति चलाई गई, तो इसका इम्पैक्ट भी लोगों के ऊपर में देखने के लिए मिलता है। कई सारे लोगों की हत्या की जाती है, कई सारे लोगों को फांसी दी जाती है, सजाएं दी जाती है। उसके बाद में जो तो सज़ा देने वाले जो अधिकारी थे उनको मारने की कोशिश की जाती है, मुजफ्फरपुर मजिस्ट्रेट को मारने की कोशिश की जाती है, जिसमें प्रफुल्ल चाकी, ठीक है, और खुदीराम बोस जैसे जो उस समय स्वतंत्रता सेनानी थे, जो पहले प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के तौर पर जाने जाते हैं, उन्होंने उनको मारने की कोशिश करी। तो क्या पूरा स्वरूप रहा वो यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। क्रांतिकारी आंदोलन को तेज करने के लिए जो राष्ट्रवादी विचारधारा थी क्रांतिकारी की, उसको तेज करने के लिए, उसके स्वरूप को बढ़ाने के लिए क्या चीज़ें की गई, किस तरीके से उनको इकट्ठा किया गया, कि क्या क्या चीज़ें की जाती थी, ठीक है, वो सारा कुछ यहाँ पे आपको बताना है। ठीक है, ईजी क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई टफ नहीं है। और ये जो पूरी बुक है MHI 09 बहुत ईजी है। ईजी होने का सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि आप इसको एट्थ सेवन से पढ़ते हुए आ रहे हो, इन सारी टॉपिक्स को देखते हुए आ रहे हो कि क्या किस तरह की चीज़ें थी, आपने आसपास में सुना होगा, देखा होगा, पढ़ा होगा, जिसके कारण से इस समय पे पढ़ना बहुत ईजी, एक तरह से रिकैप करना है कि सारा याद करना है, बस वापस से एक बार दोहराना है, रिविजन करने जैसा है। बाकी सारे टॉपिक ईजी हैं, ईजिली कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, जहां पे हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में स्वराज पार्टी की भूमिका। स्वराज पार्टी मतलब क्या होता है? स्व मतलब क्या होता है? अपना, राज मतलब राज करना, ठीक है, अपना राज हो जहां पर, उसको हम कहते हैं स्वराज पार्टी। ठीक है, तो स्वराज पार्टी के आंदोलन का अगर हम बात करें तो आंदोलन की जो अवधि है, एक मतलब एक तरह से प्रयोग जो आंदोलन पूरा जो स्वराज स्वराज को राष्ट्र आंदोलन के तौर पे देखा जाता है। राष्ट्र आंदोलन जहाँ पर राष्ट्र के लिए हम बात करते हैं कि किस तरीके से अपना देश हो उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, इसके जो इस विचारधारा के जो जन्मदाता के तौर पे मोतीलाल नेहरू और चितन चितंजर चितरंजन दास को माना जाता है कि इन्होंने इसके जनक के तौर पे थे। स्वराज पार्टी बनाकर राष्ट्रीय आंदोलन को ठोस रूप देने के लिए 1923 के अंदर में स्वराज पार्टी का गठन किया जाता है। 1923 के अंदर में स्वराज दल की जो पृष्ठभूमि होती है वो रखी जाती है।
इसके अंदर में स्वराजवादी जो राजनीति होती है उसका उदय भारत सरकार के अधिनियम 1919 के अंदर में किया जाता है, ठीक है। और ये प्रथम विश्व युद्ध के बाद में जो भारत की आशंकाएं आशाएं बढ़ गई थी कि किस तरीके से देश आज़ाद हो सकता है, उसके बारे में यहाँ पे उसके ऊपर में फोकस किया जाता है कि किस तरीके से हम कंट्री को आज़ाद कर सकते हैं, किस तरह से हम कंट्री को फ्रीडम दिला सकते हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। दोस्तों जो ये फालतू की आवाज़ आ रही है प्लीज़ ट्राई करना अवॉइड करने की, ठीक है, ये तो चलती रहेंगी। आई होप सो मेरी बात को आप समझ पा रहे होंगे। आगे हम अपने क्वेश्चन के ऊपर फोकस करते हैं। यहाँ पे हम आगे बात करते हैं कि किस तरीके से उस समय जो आंदोलन था, राष्ट्रीय आंदोलन था, स्वराज पार्टी का क्या भूमिका रहा। तो स्वराज पार्टी का निर्माण ही इसलिए हुआ कि लोग अपनी अपने आप को पार्टिसिपेट कर सके उसके अंदर में और देश को आज़ाद करने के लिए कार्य कर सके, ठीक है। जहाँ पर बात किया जाता है कि असहयोग आंदोलन जैसी उपलब्धियाँ थी, सरकारी शिक्षा संस्थाएं थी, न्यायालय व्यवस्था थी, कानून का बहिष्कार करना, ठीक है, आंदोलन में हथियार, ये सारी चीज़ें जो भी चीज़ें उस समय पर की जानी चाहिए थी वो सारा कुछ स्वराज पार्टी के द्वारा ही नेतृत्व किया जा रहा था। बट यहाँ पे आप देखोगे तो 1922 में जो असहयोग आंदोलन, चोरा चोरी कांड होना, ठीक है, अचानक जो स्थगित हो गया चोरा चोरी कांड के बाद में असहयोग आंदोलन, इन सब चीज़ों के बाद गांधी जी का गिरफ्तार होना, कांग्रेस के सामने दो समस्या उत्पन्न होना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आती है। किस तरीके से स्वराज पार्टी का अंत की ओर, पतन की ओर बढ़ता है, ये बताया जाता है। नॉर्मली अगर इसके विकास के काल को देखोगे तो 1923 के अंदर में जब स्वराज पार्टी का गठन किया जाता है 1919 एक्ट के अनुसार, ठीक है, तो वहाँ पे ये रहता है मेन मोटिव कि किस तरह से हम लोगों के अधिकार के लिए लड़ सकते हैं, जो मेन अंग्रेजों के विरुद्ध हम किस तरीके से जो लोगों का जनमत खड़ा कर सकते हैं, इसके लिए यहाँ पे कार्य करने की बात की जाती है, ठीक है। समझ में आता है ये वाला क्वेश्चन। यहाँ पर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे हम बात करते हैं जनगोलबंदी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो था ना बहुत कंफ्यूज कर रहे थे बच्चे लास्ट ईयर, बहुत सारे बच्चे छोड़कर आए थे। चलिए यहाँ पे आप बताइए कि गोलबंदी क्या होता है, जनगोलबंदी होता क्या है, गांधीवादी किस तरीके से महिलाओं के सार्वजनिक जीवन में लाने की प्रचार करते हैं, पर मतलब सफल होते हैं। महिलाएं जो थी, देखो उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में हमारा देश आज़ाद हुआ, 1920 से पहले या उसके बाद में देखोगे तो महिलाओं की उतना सक्रिय रूप से भूमिका नहीं रही है भारतीय आंदोलनों के अंदर में। तो गांधी जी किस तरीके से महिलाओं को सार्वजनिक जीवन में लाने की कोशिश करते हैं, मतलब आंदोलन को सफल बनाने के लिए महिलाओं का यूज़ करते हैं, किस प्रकार से करते हैं। तो देखो पुरुष को ये माना गया, गांधी जी का ये माना था जो जितने भी पुरुष थे वो अहिंसक थे, हिंसा जल्दी कर सकते थे, हिंसक थे, जल्दी हिंसा कर सकते थे, लड़ाई झगड़ा जल्दी कर सकते थे। साथ साथ में ये भी माना गया कि पुरुष के पास में क्या है कि होप कम है, आशाएं कम है, ठीक है, आशा कम है, साथ साथ में उनके पास पेशेंस नहीं है कि वो स्थिर होकर सोच सके, कुछ धैर्य रख सके, ये चीज़ें देखी गई। देखिए धैर्य की कमी थी पुरुषों के अंदर में, उसके कारण से गांधी जी ने क्या माना कि महिलाओं को इसके अंदर में पार्टिसिपेट करने की जरूरत है और वहाँ पे उनको अप्रिशिएट करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं कि आप आगे आकर इसके अंदर में पार्टिसिपेट करो। किस तरह से कमी थी पुरुषों के अंदर में, इसके बारे में बात करें तो जो भी आंदोलन थे वो सफल नहीं हो पा रहे थे। इसका रीज़न क्या था कि गांधी जी का आंदोलन का स्वरूप अहिंसा होता था, जहाँ पे लड़ाई झगड़ा नहीं की जाती थी, उसके बारे में बात किया जाता था। जबकि पुरुष सब जो थे धैर्य नहीं होने के कारण से, उनके पास पेशेंस नहीं होने के कारण से वो हिंसा में बदल जाती थी। ठीक है, साथ साथ में क्या होता था, पुलिस अगर किसी पुरुष को गिरफ्तार करके ले गई, किसी आदमी को गिरफ्तार करके ले गई, तो वो मोर्चा वहीं पर ख़त्म हो जाता था। तो महिलाओं के सक्रिय जीवन से बाद यहाँ पे आने का मेन मोटिव क्या था कि जैसे ही पुरुष सब गिरफ्तार होंगे तो महिलाएं उस मोर्चे को संभालेंगी, उस आंदोलन को आगे बढ़ाएंगी, उसको सफल कराने का कार्य करेंगी, जिसके कारण से महिलाओं के जो सार्वजनिक जीवन था उसके अंदर में बदलाव आता है और सार्वजनिक जीवन को गांधीवादी तरीके से गोलबंदी, मतलब कि जो भी आंदोलन चल रहे थे उस समय पर उसको वहाँ पर रोकने की कोशिश की जाती है। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे कई सारे जो उस समय के जो महिला आंदोलन के जो लोग थे वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। महिला आंदोलन का अगर आप बात करोगे कि किस तरीके से रहा, कौन कौन से पार्टिसिपेट किया, तो यहाँ पे कई सारे आंदोलन, आप आंदोलनकारी महिलाओं को आप देखोगे जो यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, जिसके अंदर में सबसे पहले मृदुला मृदुला साराभाई गांधी आती हैं। ठीक है, जो यहाँ पे महिलाओं को अपने साथ में जोड़ने की कोशिश करती हैं और आगे चल के मतलब अपने पूरा एक जो ग्रुप था उसको सफल करती हैं। अम्मन एक लोकप्रिय नाम के तौर पर उसको जाना जाता है, जिसके अंदर में क्या था कि 1920-22 के अंदर में जो खिलाफत आंदोलन था, अम्मन का क्या रोल रहा, यूपी बिहार के दौरे पे उन्होंने संबोधित किस प्रकार से किया, महिलाओं को किस तरह से मोटिवेट किया, किस तरह महिलाएं उसके साथ जुड़ती जा रही थी, इसके बारे में हम बात करते हैं। जग्गी देवी, रामचंद्र की पत्नी, ये सारे बहुत सारे जो हजरत बेगम, मोहानी, उमा नेहरू, ठीक है, ये सारे बहुत सारे विजय लक्ष्मी, ए विजय लक्ष्मी, ये कई सारे जो महिलाएं थी जो प्रमुख तौर पर उस समय पर कारीगर थी और महिलाओं को मोटिवेट कर रही थी कि किस तरीके से आप भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर में पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपने विचारों को रख सकते हो, इसके बारे में यहाँ पे वो बात करती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जहाँ पे हम बात करते हैं भारत में राष्ट्रवादियों और मजदूर वर्ग के बीच एक संबंध के ऊपर में टिप्पणी कीजिए। भारत के जो राष्ट्रवादी थे और मजदूर थे उनके बीच में संबंध किस प्रकार का था, इसके बारे में हम बात करते हैं। देखो यहाँ पे 1870 के अंदर में शशि प्रसाद बनर्जी ने, ब्रह्म समाज के जो शशि प्रसाद बनर्जी थे, उन्होंने 1877 के सत्तर में 1870 में मजदूरों की जो स्थिति थी उसकी दयनीय स्थिति को देखकर एक संघ बनाने की कोशिश करते हैं, जहां पर उसके अंदर सुधार लाने की कोशिश की जाती है कि किस तरह से मजदूर जो थे उनकी स्थिति को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं, उनको रिफॉर्म कर सकते हैं, इसके बारे में बात किया जाता है। कौन था व्यक्ति? तो शशि प्रसाद, शशिपद बनर्जी, शशिपद बनर्जी उनका नाम था। 1870 में उनके द्वारा मजदूरों की स्थिति में सुधार लाने की कोशिश की जाती है। ठीक है, इसके लिए वो क्लब बनाते हैं जिसका नाम था वाकीकंस, वाकीकिंस क्लब, वाकीकिंस क्लब करके ऐसा नाम करके, वाकी किंग्स वाकी किंग्स मेंस क्लब, वाकी किंग्स मेन क्लब करके ऐसा नाम दिया जाता है। और इसका गठन किया गया था 1870 के अंदर में, जिसके तहत क्या किया गया था कि लोगों की जो जिस तरह से उनके अधिकारों का हनन हो रहा है, ठीक है, उनका जो पूरा जो स्थिति है उनके अंदर में सुधार लाना, रिफॉर्म करना, उसके बारे में यहाँ पे जोर दिया गया था। साथ साथ आप ज्योतिबा फूले के बारे में भी पढ़ते हो, ज्योतिबा फूले के बारे में जो 1890 के अंदर में किस तरह से सुधार लाना था, बॉम्बे मिल्स के अंदर में जो एसोसिएशन की स्थापना की गई थी बॉम्बे मिल्स के अंदर में किस तरह से किया गया, कौन कौन से कार्य कर सकती थी, राष्ट्रवादी मजदूरों के अंदर में क्या बुरी व्यवस्था क्यों मानते थे, जो राष्ट्रवादी जो थी उस राष्ट्रवादी जो लोग थे वो मजदूरों की स्थिति में सुधार नहीं लाना चाहते थे, ठीक है, या फिर उसके अंदर में उतना इंटरेस्टेड नहीं थे। रीज़न ये था कि जो उस समय की जो विचारधारा थी वो राष्ट्र को आज़ाद करने की थी। वहाँ पे राष्ट्र को किस तरीके से हम बड़ा कर सकते हैं, विस्तृत कर सकते हैं, उसके बारे में बात की जाती है। जबकि साथ साथ में अंग्रेजों के द्वारा भारत के अंदर में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत की जा चुकी थी, औद्योगिक स्वरूप का विस्तार किया जा रहा था जहाँ पर मजदूरों की जरूरत थी, ठीक है, जिसके कारण से उसके ऊपर में राष्ट्रवादियों के द्वारा ज़्यादा जोर नहीं दिया गया, ठीक है। राष्ट्रवादी इन मजदूरों से बचते हुए नजर आए। वो बोल, उनका ये भी मानना था कि मजदूरों का जो अधिकार था या फिर जो उनकी सुधार लाने की जो चीज़ें थी वो कंपलसरी नहीं है, क्योंकि हम राष्ट्र की बात कर रहे हैं, राष्ट्र अगर हमारा आज़ाद होगा तो सारी चीज़ें आ जाएंगी। पर कई सारे जो उस समय के विचारक थे उनका ये मानना था कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो हमें मजदूरों को साथ में लेकर आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी हम आगे देश का विकास कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है इस क्वेश्चन के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, जहाँ पे हम बात करते हैं पाकिस्तान की मांग और उसके परिणामों की विवेचना कीजिए। पाकिस्तान की मांग क्या थी, ठीक है, पाकिस्तान की मांग मतलब क्या, पाकिस्तान का विभाजन कैसे हुआ, भारत बना कैसे, भारत का विभाजन किस प्रकार से हुआ, पाकिस्तान उदय कैसे हुआ, इसके बारे में बात करते हैं। तो देखो, भारत के विभाजन का सबसे बड़ा श्रेय जाता है टू नेशन थ्योरी के बारे में। टू टू चलो यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में पूछूंगा, अभी काफ़ी समय से ये विवाद का मुद्दा भी रहा है। टू नेशन थ्योरी सबसे पहली बार किसने रखा था? बहुत सारे जो लोग हैं जो आरएसएस बीजेपी के अगर विरोधी होंगे, इस वीडियो को देख रहे होंगे तो वो और न्यूज़ को फॉलो करते होंगे, तो टू नेशन थ्योरी का जो इंजाम है वो सावरकर जी पे लगाया जाता है कि सावरकर जी के द्वारा टू नेशन थ्योरी इंप्लीमेंट किया गया था। पर सही मायनों में टू नेशन थ्योरी किसने लिखा, किसने सबसे पहले उपज डाली टू नेशन थ्योरी की, उसके बारे में बताइए। अब देखो, टू नेशन थ्योरी के ऊपर में कई सारे इतिहासकार आते हैं। अंग्रेजी इतिहासकारों का मानना था जैसे ही जो इस्लाम धर्म का उदय हुआ और जैसे उनकी पॉपुलेशन बढ़ती चली गई तो वहाँ पे कंफर्म था कि भारत का विभाजन होगा होगा, ये मानना तय था उनके इतिहासकारों का। साथ साथ में ये भी कहा गया जैसे ही वहाँ पे मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, जहाँ पर एक अलग ग्रुप एक अलग ग्रुप के लिए लड़ने लगा, अलग ग्रुप एक अलग ग्रुप का आवाज़ उठाने लगा। जैसे कांग्रेस की स्थापना की गई थी कि कोई भी किसी को कोई प्रॉब्लम हो, किसी भी किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो, सरकार से प्रॉब्लम हो तो कांग्रेस को बताए, कांग्रेस सरकार को बताएगी, तो इसलिए कांग्रेस की स्थापना की गई। पर साथ साथ में जैसे ही मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, मुस्लिम लीग की स्थापना के साथ में ही वहाँ पे कंफर्म हो गया कि भारत का विभाजन तय है। इसका रीज़न ये था कि मुस्लिम लीग की स्थापना इसलिए की गई कि जो भी मुस्लिम वर्ग है उसकी आवाज़ मुस्लिम लीग के द्वारा उठाई जाए, बाकी वर्गों का आवाज़ कांग्रेस पार्टी के द्वारा उठाई जाए, जिसके कारण से मुस्लिम लीग की स्थापना की गई और यहीं से माना जाता है कि पाकिस्तान का विभाजन का कार्य स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, उसके बाद में भी जैसे कई सारे इलेक्शन होते हैं, प्रधानमंत्री पद की बात आती है, गांधी जी का जो जो मतलब निर्णय होता है, इन सब का भी रोल रहता है कहीं ना कहीं पाकिस्तान के उदय का, पाकिस्तान की मांग का। और सबसे मेन चीज़ क्या होता है, पाकिस्तान की जो मांग की जाती है वो धर्म के आधार पर की जाती है कि ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ठीक है, ये इस्लाम धर्म मानते हैं, ये हिंदू धर्म मानते हैं, उसके बेसिस पे हमें अलग कर दिया जाए, ये इसकी बेसिस की मांग होती है। तो आपको इसका बताना इंपैक्ट क्या रहता है, तो किस तरह से पूरा देश चरमरा जाता है, उसकी अर्थव्यवस्था खत्म हो जाती है, कई सारे लोगों की जान मान की हानि होती है, ठीक है, देश रातों रात दो टुकड़ों में बढ़ जाता है, वो सारा इंपैक्ट आपके परिणामों को यहाँ पे डिफाइन करना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रवाद पर मार्क्सवादी और सबाल्टर्न दृष्टिकोण की विश्लेषण कीजिए। अब देखो, जब आप भारतीय राष्ट्रवाद पर मार्क्सवाद और सबाल्टर्न अध्ययन की बात करोगे तो यहाँ पे जो मार्क्सवादी विद्वान है राष्ट्रवाद को आर्थिक कारकों और वर्गीकृत विभेद को ध्यान देते हैं। आर्थिक कारक किस प्रकार थे, इकोनॉमिक इंपैक्ट क्या था, ठीक है, उसके बारे में वो बात करते हैं। साथ साथ में उनका जो विचार था उत्पादन और वर्गों के प्रणाली का विश्लेषण के आधार पर था, ठीक है। वो भारत को हमेशा से एक राष्ट्र नहीं मानते थे कि स्टार्टिंग से राष्ट्र रहा होगा, ये ये मानकर नहीं चलते हैं। आधुनिक समय में बना ये इनका ये मानना था, ठीक है। कई सारे जो मार्क्सवादी इतिहासकार थे जिनके अंदर में एम एन राय, एम एन राय जिन्होंने ये माना कि किस तरीके से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एक सार्वभौमिक ढांचे के रूप में विकसित हुआ, किस तरीके से वो आगे बढ़ा, उनका ये भी यहाँ पे विचार था, ठीक है। किस तरह से पूंजीवाद अग्रसर हुआ, पूंजीवाद किस तरह से ग्रो किया, वो ये इस बात को दिखाते हैं, इस बात को मानते हैं। भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में स्थानीय पूंजीवाद की क्या भूमिका थी, किस प्रकार से पूंजीवाद ग्रो कर रहा था, पूंजीवाद का क्या स्वरूप था, इसके बारे में भी वो बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आप यहाँ पे बता सकते हो, इजीली इसको कवर कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, यहाँ पे आप समझ सकते हो, ठीक है। तो सबाल्टर्न अध्ययन के, यहाँ तो मैंने मार्क्सवाद का कॉन्सेप्ट बताया, सबाल्टर्न अध्ययन की बात करो तो सबाल्टर्न अध्ययन की जो विचारधारा है वो रंजीत गुहा के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाता है। रंजीत गुहा सबसे पहले सबाल्टर्न पत्रिका के द्वारा, एक सबाल्टर्न पत्रिका था जो निम्न वर्गीय इतिहास के तौर पर भी जिसको जाना जाता है सबाल्टर्न पत्रिका, जिसके अंदर में जो गरीब पिछड़े हुए लोग थे, भारतीय राष्ट्रवाद के जो कुलीन लोग थे, भारतीय राष्ट्रवाद, भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में जो भारतीय राष्ट्र के अंदर में कुलीन लोग थे, गरीब लोग थे, मजदूर लोग थे, पिछड़े हुए लोग थे, उनके बारे में बात करने की कोशिश की जाती है। उनके द्वारा ये कहा गया रंजीत गुहा के द्वारा, बड़े लोग जो है उच्च वर्ग लोग थे या जो दूसरा ग्रुप था उनके बारे में बात करने के लिए काफ़ी सारे लोग हैं, पर जो सबाल्टर्न लोग थे, निम्न वर्ग लोग थे, जो छोटे लोग थे, जो कुचले हुए लोग थे, उनके बारे में बात करने के लिए कोई नहीं था। तो रंजीत गुहा द्वारा सबाल्टर्न दृष्टिकोण को इंट्रोड्यूस किया जाता है। और भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में ये वाला जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, आपको मार्क्सवादी और सबाल्टर्न अध्ययन को सही से पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए कि किस प्रकार से आदिवासी समूह क्या था, ठीक है, किस तरह से मजदूर समूह क्या था, ठीक है, जो कुलीन वर्ग था उसका क्या इंपैक्ट रहा, इन सभी चीज़ों के ऊपर में टॉपिक बनकर आते हैं, क्वेश्चंस बनकर आते हैं, आप इनको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा वीडियो एंड होता है।
अगली वीडियो में हम मिलते हैं जल्दी से जल्दी। और आप सभी स्टूडेंट का जिनका भी पेपर है अभी चल रहा है, ऑल द बेस्ट। मैं ट्राई करूँगा कि जितनी जल्दी हो सके और भी क्वेश्चन पेपर की वीडियोस में एज सुन एज पॉसिबल मैं अपलोड करूँ, जिससे आपको बेनिफिट मिले। और वीडियो को लास्ट तक देखिए, समझिए क्या चीज़ है क्या है नहीं है। अगर आपको समझ में नहीं आता है, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी टॉपिक है, कोई वर्ड है जो समझ में नहीं आया, डायरेक्टली आपको करना क्या है, कमेंट कीजिए, मैं आंसर दूंगा। कमेंट कीजिए, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मांगिए, मैं आपको व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूंगा। व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़िए, वहां पे व्हाट्सअप पे मुझसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछकर अपना डाउट सॉल्व कीजिए, जिससे आपके डाउट क्लियर हो और आप अच्छे नंबर से पास हो सकें। Ma History में अच्छे नंबर आए आपके, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं किस तरीके से क्या रहेगा, कैसे आपको सॉल्व करना है। जो भी डाउट हो आप व्हाट्सअप ग्रुप में डायरेक्टली मुझसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे अपना वीडियो एंड करेंगे। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.